हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका एक और नए गेम में। तो आज वाला जो गेम है ना, इसका नाम होने वाला है BAD PARENTING. और यार ये गेम क्या है, क्यों है, मुझे नहीं पता, और मैं क्यों खेल रही हूँ ये भी मुझे नहीं पता। पर मुझे बस इतना पता है कि अपने इंडिया के लोग, इवन इंडिया के बाहर के लोग भी इस गेम को ना यार पागलों की तरह खेल रहे हैं। तो यार मुझे भी अब जानने का चुल हो गया कि आखिर इस गेम में ऐसा क्या है, ये गेम horror है, ये क्या है, मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। तो चलो तुम लोग भी यार मेरे साथ ना इस गेम को एंजॉय करो और देखते हैं भाई कि ये गेम इतना ज्यादा मतलब वायरल क्यों है यार। Let's go. Okay, तो मैंने यार अपने गेम को यहाँ पे स्टार्ट कर लिया है। और ये क्या है भाई, इसका ग्राफिक्स थोड़ा सा अजीब नहीं लग रहा है? BAD PARENTING, यार ये म्यूजिक तो बड़ा अच्छा लग रहा है। Story one, cool. Mister red face, भूत वाला गेम है क्या भाई? ऐसे मत करो, horror game है, कुछ तो कर ले भाई। मिस्टर रेड फेस निकलेगा क्या? ओ, ये तो कोई लेडी है। Mom you are home late again. अब फिर से आज घर लेट आ गए? हाँ, आपका रोज रोज का हो गया है। कम ऑन बेटा, मैं ना बिजी थी अपने काम में, तुम्हें थोड़ी भी दया है मेरे लिए? हम्म, पर मम्मी आज तो मेरा बर्थडे है ना। हाँ हाँ मुझे पता है कि तुम्हारा बर्थडे है, फिर मेरा गिफ्ट का है? देखो देखो बाल खुजा रही है, ये फिर भूल गई भाई, ये हर बार ऐसा करती है, हर बार मेरे बर्थडे का गिफ्ट ये भूल जाती है। हम्म, क्या तुमने कभी मिस्टर रेड फेस के बारे में सुना है? नहीं, मैं तो नहीं जानती, I don't know. जब भी किसी बच्चे का बर्थडे होता है ना, अच्छे बच्चों का है ना, अच्छे बच्चों का जब बर्थडे होता है तो वो चुपके से आकर के जब वो सो रहे होते हैं उनके पास में गिफ्ट रख के चला जाता है। वाह, मुझे लग रहा है फिर से मुझे बेवकूफ बना रही है। हाँ ये बोल रही है बिल्कुल ऐसा होता है। तो अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें तुम्हारा गिफ्ट मिले ना, बर्थडे का गिफ्ट, तो जल्दी से जाओ और सो जाओ। भाई ये क्या है यार, चलो कोई नहीं, मैं बच्चे बन के सच्चे हैं तो मैं जा रही हूँ यार बेड पे, ठीक है। ये मेरे पापा हैं और ये मैं हूँ। तुम तुम अपने बच्चे को आज फिर से बेवकूफ बना रही हो। और कितनी बार तुम अब घर पे लेट आने वाली हो? या ये जी मेरे पापा ने मेरी मम्मी का क्लास लगा रहे हैं, ये बोल रही है कि मैं काम कर रही थी और जो मेरा शिफ्ट है ना वो लेट से एंड हुआ है। भाई ये बुलशिट, ये ये बाप को कुछ तो पता है भाई इसके बारे में, मुझे ऐसा लग रहा है। तुम्हें अभी भी लगता है कि मैं इडियट हूँ? हाँ, और मैं तुम्हें नहीं जानता। ओ, ये तो मुझे डांट लगा रही है, मुझे बोल रहे हैं कि तुम जल्दी से अपने रूम में जाओ। ओके ओके ठीक है ठीक है, जहाँ पे खड़े होकर के ना ज्यादा बातें मत सुनो हमारी, ठीक है, बड़ों की बातें नहीं सुनते, ठीक है पापा मैं जा रही हूँ, मेरे पास कोई ऑप्शन भी नहीं है ना, तो मुझे जाना ही पड़ेगा। ओके, ये ये मेरे पापा हैं, ये मम्मी है, मैं पता नहीं छुटकू सा मैं हूँ, ठीक है, तो मुझे जाना है।
ओके, कहाँ जाना है मुझे? सोने के लिए जाना है। ये तो शायद किचन वगैरह लग रहा है। मेरा रूम किधर है? मेरा रूम किधर है? ये गेट खुला, शायद यही मेरा रूम है। हाँ यही। नहीं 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 नहीं, दो बेड लगे यार, ये मम्मी पापा का रूम लग रहा है मुझे। शायद सामने वाला मेरा रूम हो, ये वाला। हाँ जी ये मेरा रूम है। भाई मैं छोटा सा बच्चा हूँ यार, अपने साथ ही सुला लेते यार, अकेले सोने के लिए भेज दिया। और रूम में लाइट वाइट भी नहीं है। चलो ठीक है, सो जाती हूँ मैं चुपचाप से। अब मिस्टर रेड फेस आएगा और शायद मेरे लिए ना गिफ्ट लेकर के आएगा, जैसा कि मेरी मम्मी ने मुझे बोला है। हाँ, और मम्मियाँ झूठ नहीं बोलती, तुम्हें भी पता होगा। ठीक है, क्या हो रहा है? मैं कुछ हिल नहीं पा रही, गहरी नींद में हूँ लग रहा है। ओके, क्या हो रहा है? क्या हो रहा है भाई? ओ! ओह, बिजली चमक रही है भाई, मत डराओ ऐसे। horror game खेल खेल करके ना हर चीज से मुझे डर लगने लगा है। कोई तो आ रहा है, किसी के पैरों की साउंड आ रही है। गेट खुला मेरा। और ये कौन है? ये नॉक कर रहा है गेट या क्या? ओ भाई ये कोई डॉल है या क्या है? ये रेड फेस, यही है मिस्टर रेड फेस। शायद ये मेरे लिए गिफ्ट लेकर के आया है, शायद से ये मेरे लिए गिफ्ट लेकर के आया है, पर मैं ना अच्छे से देख नहीं पा रही हूँ। इसने कबर्ड में उस गिफ्ट को रखा है। ओके, कबर्ड में शायद से इसने रखा है, तो मैं यहाँ से उठ सकती हूँ, है ना? ओके उठ सकती हूँ। उसने इस कबर्ड में ना कोई गिफ्ट रखा है, तो मैं देखती हूँ इसमें क्या है। खुल जा भाई, तो खुल ही नहीं रहा, ये तो खुल ही नहीं रहा है, कैसे खोलूँ मैं इसे? यार उसने इसके अंदर ही तो रखा है। ओ ये बॉक्स तो पहले यहाँ पे नहीं था, इसके अंदर शायद वो गिफ्ट रख के गया है। Is that the gift from mister red face? Okay, ये शायद से रेड फेस ने मुझे गिफ्ट करा है। नहीं यार, वो यहाँ तो क्यों, ये कैसा गिफ्ट है यार, तात्या बिच्छू की तरह लग रहा है। हैं, डॉल बोल रही है। हाय I am Ron. इस डॉल का नाम रॉन है। What you can talk? Seriously how you can talk talk bro? हाँ हाँ बिल्कुल मैं बात कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे ना एक जादू से बनाया गया है। जादू से मतलब इसका जो देखना है ना, मतलब शायद मैं भी ऐसी ही दिखती हूँ ये, क्योंकि ये बोल रहा है कि तुम भी मेरे तरह ही दिख रहे हो। That's right, my master made me just for you. इसका मास्टर कौन है? वो मिस्टर रेड फेस? पर यार इसका न- हाँ तुम्हारा जो गर्दन यार मुझे टेढ़ा क्यों लग रहा है? मैं थोड़ा सा लूज लग रहा है। It's okay, कभी कभी यार मेरे मास्टर से भी गलती हो जाती है, तो बस ये थोड़ा सा ही, थोड़ा सा ही कोई डिफेक्ट है, आ, मतलब अदर डॉल्स के कंपैरिजन, तो तुम मुझे जज मत करो। ओके ठीक है। और अभी जो इम्पोर्टेंट बात वो है ना कि आज से मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। दोस्त भाई अच्छा है, कोई नहीं, अब एक डॉल भी दोस्त होगा मेरा, ठीक है। Do you want to play something with me?
हम्म, मेरे मास्टर ने तुम्हारे लिए ना उस कबर्ड में जो क्लोजेट है ना वहां पे तुम्हारे लिए कुछ टॉय रखा है। ओके, ये बोल रहा है कि तुम जाकर के मेरे लिए लेकर के आ सकते हो। ठीक है, जाकर के मैं लाती हूँ। इसके लिए कौन सा टॉय है इसमें? इसके अंदर कोई टॉय है। आ, ये तो खुल नहीं रहा। हाँ जी, अभी भी अभी भी ये स्टक है, खुल नहीं रहा। चलो इस, तुम इसको एक बार और ट्राई करो। ओके चलो ट्राई करते हैं। ये नहीं खुल रहा भाई। ओ डॉल, मैंने यार बहुत बार कोशिश कर ली और अपना बेस्ट दे दिया, ठीक है, और ये ओपन नहीं हो रहा है। ठीक है, अब बताओ क्या करना है, बताओ यार अब मैं क्या करूं। I am hungry. Okay, ये डॉल हंग्री है। You are a doll, मतलब तुम खा कैसे सकते हो यार? नहीं नहीं, मैं नहीं खाऊंगा, जो तुम खाओगे ना वही खाना मेरे पेट के अंदर जाने वाला है। इसका कहने का मतलब ये है, मेरे मास्टर ने ना सारे जो सेंसेस और इमोशंस है ना वो तुम्हारे साथ कनेक्ट कर दिया है, यानी कि मैं तुम्हें इजीली समझ सकता हूँ। ओके भाई, ये तो बड़ा मतलब खतरनाक सा साउंड कर रहा है ना। तो चलो अभी जो मैं खाना खाऊंगी ना वही खाना इसको फील होने वाला है, मतलब अगर मैं खाऊंगी तो इसका जो भूख है वो मिट जाएगा। ठीक है, तो तू यहाँ पे बैठ, बैठ नहीं सकता, यहाँ बैठ जा, हाँ यहाँ बैठ जा। ठीक है, खाना फ्रिज में कुछ पड़ा है? You have written this letter sleep. अच्छा, ये मम्मा ने चिट्ठी लिखी है यहाँ पे, लाइक कुछ पैम्पलेट लिखा है कि आ, तुम्हारे फ्रिज में तुम्हारा पसंदीदा खाना यहाँ पे रखा गया है, तो तुम उसे खा करके दवाई खा लेना उसके बाद। Okay mom, good, got it. मेरा पसंदीदा खाना शायद ये है, उसको उन्होंने बोला था गर्म करने के लिए, तो हम यहाँ पे गर्म करेंगे। ठीक है, तो यहीं पे बैठा है ना भाई, बैठा रहे। ठीक है गाइस, देखते हैं। आ गया। अब यहाँ पे टेबल पे मैं रखती हूँ और इसको खाना स्टार्ट। ओके, ये डॉल मुझसे पूछ रही कि क्या ये तुम्हारा फेवरेट डिश है, और ये बोल रहा है कि क्या तुम चाहते हो कि मैं कोई मैजिक करूं? मैजिक डॉल, बता क्या करेगी तू ऐसा? कर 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 प्लीज। ऑल राइट, मैं इस प्लेट के साथ कुछ ऐसा जादू करूंगी ना कि जो इसमें का खाना है वो कभी भी खत्म नहीं होने वाला है। ओके, जितनी बार तुम इस खाने को फिनिश करोगे ये डिश उतनी बार भर जाएगा जितना कि ये पहले भरा हुआ था। ओके ठीक है, मैं भी खाती हूँ इसको। ओके, मैंने खत्म किया। ओके then, ओ भाई ये देखो फिर से प्लेट भर गई। हाँ, ये तो बड़ा ही खतरनाक सा था। ठीक है, और तुम क्या क्या कर सकते हो वो मुझे बताओ। ओ, ये ड्रिंक ये कैसे कहाँ खिसक रही है? ये ये ड्रिंक उठ, अरे फेंकना मत, फेंकना मत, टूटेगा फूटेगा, मेरे मम्मी पापा आके मारेंगे, गंदा वाला मारेंगे प्लीज। अरे कोई पी रहा है, पर इसने बोला ये पी नहीं सकती, ये जो डॉल है, और ये मैं पी नहीं रही हूँ, तो ये पी कौन रहा है? <laughs> भाई तोड़ दिया, मिस्टर रेड फेस ने पिया। ये ये क्या हुआ भाई? I don't know. ये डॉल बोल रही है, मुझे भी नहीं पता। और यार बॉटल अगर टूट गया और मेरे पापा जो है ना यार मेरे पिछवाड़े में लात मारने वाले हैं, मैं बता रही हूँ। आई थिंक यार, आई होप, बस मैं यही विश कर रही हूँ कि वो अभी भी सो रहे हो बस। तुम्हारे पापा? हाँ और क्या। Don't worry my master has taken your daddy away. अरे क्यों मेरे पापा को क्यों लेके चले गए? ये डॉल बदतमीज डॉल होते जा रही है अब तो ये। क्यों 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 यार मेरे पापा को ये बोल रहे हैं कि लेके चले। मेरे पापा का रूम कौन सा? ये वाला रूम है। मम्मी तो यार ऑफिस गई हुई है, पापा तो रूम में होने चाहिए ना, मुझे चेक करना है। ओह शिट, ये डॉल यहाँ पे कैसे आ गई? मैं इसको वहां छोड़ के आई थी। भाई ये डॉल ही मेरे को भूतिया लग रही है। और ये बोल रही है कि इसका जो मास्टर है ना वो मेरे पापा को कहीं ले करके गया है। यार डॉल बहुत गंदी हो तुम। कहाँ है मेरे पापा बताओ जल्दी से मुझे, वरना अभी तुम्हारी गर्दन जो है ना इधर से मोड़ के फेंक ही दूंगी मैं। मैंने तुमसे पहले ही कहा है कि मेरे जो मास्टर तुम्हारे पापा को ले गए हैं, पर क्यों भाई? क्योंकि तुम्हारे पापा जो है ना बुरे इंसान हैं, वो तुम्हें बहुत मारते हैं, इसलिए हम उसको ले करके चले गए। अरे ये क्या बात हुआ? और जो मेरे मास्टर है ना इस तरीके के पेरेंट्स को ना लेकर के जाते हैं जो भी अपने बच्चों को मारते हैं या पीटते हैं, ठीक है, तुम तुम्हारे जैसे बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए। नहीं ये बहुत ज्यादा हो गया है, मेरे पापा इतने तो नहीं डिजर्व करते, वो एक बुरे इंसान है। नहीं वो बुरे नहीं है। प्लीज मेरे पापा को छोड़ दो यार, प्लीज मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज मेरे पापा को छोड़ दो। ऑल राइट ऑल राइट, पर मेरे मास्टर को ये अच्छा नहीं लगेगा। ये एक बहुत लंबा वे है कि तुम अपने पापा को ना वापस से पा सकते हो, ठीक है। You will have to use a shortcut if you want to get there in a time to save him. Okay, कौन सा शॉर्टकट है जरा मुझे बताना, जरा जल्दी मुझसे मुझे बताओ। और वो जो शॉर्टकट है ना वो तुम्हारे ही क्लोजेट से होकर के जाता है। क्लोजेट से यार ये डॉल कैसे बहकी बहकी बातें करी। पहले तो मेरे पापा को उठा कर लेके चली गई, अब बोल रही है जो तुम्हारा क्लोजेट है, जो कबर्ड है, उसके अंदर से शॉर्टकट है। I don't know यार कौन सा शॉर्टकट है। ये क्लोजेट की बात कर रही है या मेरे वाले रूम के क्लोजेट की? ये तो शायद नहीं खुलेगी, शायद मेरे रूम के क्लोजेट की बात करी। मैं इसको यहीं पे छोड़ के जाऊंगी। गंदी गंदी सी डॉल, पापा को मेरे पता नहीं कहाँ लेके चली गई है। मैं अबे ये यहाँ पे हिंट कर रही है किधर, पर यहाँ पे आई कैसे? ओके खोला, नहीं खुल रहा है। अरे हाँ भाई नहीं खोल पा रही मैं इसे।
ये अब बोल रहा है कि तुम्हें शायद अपने पेरेंट्स का क्लोजेट यूज़ करना चाहिए। यार पहले तो मैंने वही यूज़ किया था पर वो तो खुला नहीं था। ठीक है कोई नहीं, अभी जा करके देखती हूँ। ये ये देखो फिर वापस से आ गई है। ओके ये बोल रही है कि ये जो क्लोजेट है ना एक पोर्टल की तरह यूज़ होगा, पर कैसे? ये तुम्हें कभी भी कहीं भी लेके जा सकते हैं, ठीक है, वहां भी जहां पे तुम्हारे पापा हैं। Okay give it a try. ठीक है खोलने की कोशिश करती हूँ मैं। खुला, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। हाँ कुछ भी नहीं है, ब्लैक ब्लैक हो रखा है। और राइट मैं भूल गई गई क्या भूल गई भाई? यहाँ पे जाने के लिए थोड़े से स्टेप हैं जो कि यार तुम्हें इस शॉर्टकट को एक्टिवेट करना पड़ेगा उस स्टेप को फॉलो करके। ओके बताना, अपने पापा का रेडियो लेकर के आओ और यहाँ पे रखो। पापा का रेडियो, पापा का रेडियो शायद ये है ना। ओके हाँ रखा, रख दिया। अब अब ये बोल रही है कि ये जो रेडियो है ना एक एलिवेटर की तरह काम करेगा, तुम्हें एक फ्रीक्वेंसी सेट करनी पड़ेगी और जैसे ही वो फ्रीक्वेंसी शायद मैच होगी, है ना। हाँ देखो जब भी एक राइट फ्रीक्वेंसी पे मैच होगी ना तो ये जो क्लोजेट का दरवाजा है ना ये खुल जाएगा। ठीक है आ, कर दिया, नहीं खुला, नहीं खुला। ओ शायद और सेट करना पड़ेगा इसको। ये खुला, यही जाना है मुझे। नहीं नहीं नहीं, seems like that's that's not it, let's try again. Okay ठीक है फिर से ट्राई करा मैंने, अभी खुलेगा। आ, ये कौन है? <laughs> ये कौन है? ए पागल औरत भाई क्या है, भूत भूत वाला गेम है भाई ये, सच में भूत वाला है शायद ये है। ओ ये है क्या, जाऊं मैं इसमें? हाँ ये भी बोल रही कि ये वही वाला है। ठीक है जाओ, और मैं यहीं पे रुक करके तुम्हें देखूंगी, तुम्हारे घर घर को देखूंगी। ठीक है तुम घर को ही देखते रहो पागल सी डॉल। ठीक है ये क्या हो रहा है यहाँ पे? ये ये कौन है? क्या गंदे शकल का? हेलो कैट, व्हाट्सअप? मैं तो बढ़िया हूँ, तुम बताओ। मैं ना अपने पापा को ढूंढ रहा ढूंढ रही हूँ, प्लीज डिस्क्राइब। अब पापा को कैसे डिस्क्राइब करूँ? ठीक है मेरे पापा का नाम ब्रूस है। वेट अ मोमेंट। ओके ये पता नहीं ब्रूस नाम के बंदे को ढूंढ रही है। यहाँ पे बहुत सारे ब्रूस है, तो तुम कुछ और डिटेल बताओ further. Okay in this Bruce a good Bruce और अ बैड ब्रूस? ये पूछ रही है कि वो अच्छे वाले हैं या बुरे वाले। मेरे पापा तो अच्छे ही हैं यार। मेरे आ, ये आ, बच्चा बता रहा है कि जो मेरे पापा वो थोड़े से काइंड पर्सन है और बट हाँ कभी कभी थोड़ा बहुत गुस्सा कर लेते हैं। So he is a bad Bruce. अच्छा थोड़ा सा गुस्सा करने पे बैड ब्रूस। ठीक है ये फिर से ढूंढ रही है। There are still many bad Bruces. अरे यार और स्पेसिफिक और ज़्यादा स्पेसिफाई करने को ये मुझसे बोल रही है। Okay, still not enough information. अरे तो तुम्हें क्या बताऊं, ये कभी कभी मुझे मारते भी हैं एंड थप्पड़ भी लगाते हैं एंड दैट्स ऑल। हाँ, the door is behind you. Okay, oh ये डोर की बात कर रहे हैं, ये क्या है? अरे बाप रे क्या था ये, मैं इसमें क्यों डरी? नॉर्मल सा था। हट पागल बच्चा। ओ भाई, who are you guys? Just like you, we are kids on our way to find our parents. ये भी अपने पेरेंट्स को ढूंढने आए हैं, पर इनके पेरेंट्स को मिस्टर रेड फेस उठा रहा है। क्या हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा ना रुक रहे हैं, तो तुम यहाँ पे हमें ज्वाइन करना चाहोगे? नहीं नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, मुझे जल्दी जा करके अपने पापा को ढूंढना है। ठीक है, उसने बोला था कि इस वाले गेट पे जाना है। ठीक है, ओके कूल। आ मेरे पापा, अरे पापा उठ जाओ, पापा प्लीज स्टॉप पनिशिंग मी। अरे मैं क्यों पनिश, मैं तो बचाने के लिए आई हूँ। चलो चलो मेरे साथ चलो। स्टॉप पनिशिंग मी। अरे नहीं, उसने तो, उसने आपके साथ क्या करा है? चलो पापा प्लीज मेरे साथ घर पे चलो, नहीं तो मिस्टर रेड फेस हम दोनों को लेके जाएगा। यार ये तो एक ही रट लगाए हुए हैं, please stop punishing me. I don't know उनको कौन पनिश कर रहा है। यहाँ पे मैं देख लूँ तो कुछ शायद मुझे मिले। ये क्या है? स्पेल, I don't know ये क्या हुआ मेरे साथ भाई, क्यों मैं डर रही हूँ? ये बच्चा वापस से इस क्लोजेट में आ गया, जिस क्लोजेट से हम लोगों ने, मम्मी, मम्मी कहाँ से आ गई यार? ऐसा फिर से पिटाई लगने वाली है गाइस मेरी। मम्मी बहुत बुरा देख रही है। अरे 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 पूरी मुंडी कहाँ घुमा रहे हो? अरे अरे भाई, उफ, मम्मी मुझसे पूछ रही कि, कि, कि क्या हुआ तुम्हारे साथ, तुम यहाँ पे इस क्लोजेट में क्यों छुप रहे हो? मम्मी वो रेड फेस है ना, पापा को लेके गया। दैट्स अ गुड थिंग है। मम्मी बोल रही है तो अच्छा हुआ, पर क्यों? मम्मी मैं मजाक नहीं कर रहा, सच में पापा को कोई ले गया। ये एक बहुत लंबी कहानी है, रुको मैं ना आपको बताती हूँ अच्छे से। तुम्हारी जो डॉल रॉन है वो कैसा कर रही है, आई मीन वो कैसी है, वो ठीक है? हाँ डॉल मॉम, आपको कैसे पता उस डॉल के बारे में? ऑफ कोर्स I know. तो ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है कि जो तुम इस तरीके का बिहेवियर कर रहे हो, ठीक है? हर बार, हर बार जब तुम्हें ये प्रॉब्लम होती है, तुम हर बार कुछ नया नया स्टोरी लेकर के आते हो, ठीक है? तो मुझे पता है, और हमेशा तुम एक ही उस स्टूपिड डॉल के बारे में बात करते हो। भाई ये क्या हो रहा है? ये कुछ बीमारी के बारे में बात कर रही है मेरी। तुम्हें अब याद नहीं है जो तुमने पिछली बार अपनी स्टोरी सुनाई थी एक? नहीं मम्मी, उफ, नहीं पता, मुझे नहीं पता कि तुम्हारे साथ क्या हो रहा है। जल्दी से जाओ अपने बेड पे, और ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रात हो रखी है यार। पता नहीं यार, मम्मी को भरोसा ही नहीं हो रहा है मेरे पे। मैंने उनको बोला कि पापा को वो लेकर के गया है, पर उन्हें लगता है कि मुझे कुछ हो रखा है। अरे।
भाई ये डॉल तो फिर, अरे मारेगा, पागल पागल इसे छोड़ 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 मुझे। भाई क्या गंदा सा शकल गई मैं, मार दिया मेरे को। मम्मी फिर से आ गई। क्या हुआ बेटा, तुम ठीक तो? यार पता नहीं ये जो मम्मी है शायद अब मेरे बगल में ही सोने वाली हूँ। अब तुम क्या अच्छा फील कर रहे हो? हाँ मम्मी मैं तो अभी अच्छा फील कर रही हूँ, पर वो red face, it's all right. कल ना मैं कल का दिन अब एक अपने काम पे नहीं जाऊंगी, मैं छुट्टी लूंगी और तुम्हारा ध्यान रखूंगी। ठीक है मम्मी, पक्का पक्का प्रॉमिस करो, आप प्रॉमिस तोड़ देते हो। ओके मम्मी प्रॉमिस कर रही कि कल मेरे साथ वो घर पे रहेंगे और मेरा ध्यान रखेंगी। और अभी जाओ तुम अपने रूम में सो जाओ। ठीक है मम्मा, मैं सोने जा रही हूँ। ये गेम थोड़ा सा ना मिस्ट्री लाइक मिस्टीरियस हो रहा है गाइज, है ना, थोड़ा सा मिस्ट्री यहाँ पे क्रिएट हो रही है, बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन जो कि अभी अभी मुझे समझ में नहीं आया है। मम्मी, अरे मम्मी कहाँ गई? मम्मी आपने मेरा प्रॉमिस फिर से तोड़ दिया ना और वापस से ऑफिस चले गए। वाह, मम्मी ने बोला था कि वो मेरे साथ रूम पे रुकेंगी, पर नहीं, वो तो चली गई यहाँ से। वैसे इस क्लोजेट से मैं पापा के पास गई थी ना, पता नहीं पापा का भी कोई अता पता नहीं है, और मम्मी का कहना है कि मैं ही ये हो रही हूँ। ठीक, आ, गेट बंद हुआ। अभी मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, खाना खा लूँ? ओके एक बार मम्मी पापा के रूम में भी चल करके देख लेते हैं कि यहाँ पे पापा है। ओके अपने रूम में चलते हैं यार, मम्मी पापा के रूम से तो अभी हम आए हैं ना। ओके अपने रूम में मैं आ चुकी हूँ। अबे ये गंदा सा डॉल अभी भी यहीं पे है। अरे ये क्या हो रहा है? ये डॉल के साथ तो कुछ बुरा हुआ है, देखो किसी ने बहुत पीटा है। क्या हो गया तुम्हें? मेरे मास्टर ने ना मुझे बहुत मारा है। जो कल हुआ ना उस चीज से मेरे मास्टर बिल्कुल भी खुश नहीं हुए। I am sorry, शायद वो मेरी गलती थी। वैसे तुम्हें पता है कि मेरी मम्मी कहाँ है? तुमने उन्हें देखा है कहीं? मेरे मास्टर तुम्हारी मम्मी को भी ले गए। क्या बकवास बोल कर रहा है ये? ये क्यों? सॉरी मैं उसे रोक नहीं पाया और तुम्हारी मम्मी को ले गए। और तुम्हें भी यहाँ से भाग जाना चाहिए, नहीं तो वो आएंगे और तुम्हें भी लेकर के चले जाएंगे। क्या? नहीं, मुझे अपनी मम्मी को बचाना होगा और अपने पापा को भी। कैसे कैसे? हाँ कैसे बचाओगे तुम? तुम देख नहीं रहे हो मेरी हालत क्या कर रखी है मेरे मास्टर ने, कितना मारा है मुझे, देखो। हाँ यार इसकी हालत तो बहुत ज्यादा खराब कर दिया है उसने। पर कोई नहीं, मेरे पास ना कुछ तो है यहाँ पे। I found this at my dad's prison, जहाँ पे मेरे पापा किडनैप है ना, वहां पे मुझे ये स्पेल करके कुछ मिला है। I think ये शायद हमें ना उसको हराने में मदद करे, करेगा शायद, है ना। That that's the spell to defeat mister red face. Okay ये डॉल बोल रही है जो स्पेल है ना, इसकी मदद से हम लोग रेड फेस को हरा सकते हैं। ओके ठीक है, तुम जल्दी से ना मेरे पास आओ और उस क्लोजेट में ना वापस से चलते हैं, ठीक है, जहाँ पे तुम्हारी मम्मी को रखा गया है। ठीक है, हम इस वाले क्लोजेट में शायद नहीं जा सकते ना।
अपने पापा वाले क्लोजेट में जाना पड़ेगा। आई I mean mean, जो अपने मेरे मम्मी पापा का क्लोजेट है। ओके यहाँ पे है ना, जाऊँ मैं? जल्दी जाना पड़ेगा। इस बार मुझे अपनी मम्मी को बचाना है और अपने पापा को भी। और I hope कि वो यहीं पे है। मेरे पास ये एक स्पेल करके है और उस डॉल ने बोला है कि इसकी मदद से ना हम लोग अपने जो रेड फेस है उसको हरा सकते हैं। पर ये लोग कहाँ देख रहे हैं? क्या हो गया? ओ इधर से कुछ है, कुछ तो है। ये बोल रहा है कि जो स्पेल है इसको जल्दी से फेंक करके और तुम यहाँ पे कवर ले लो। कहाँ फेंकना है? यहाँ पे? ओके फेंक दिया, कवर ले लिया। अब बता भाई कहाँ कवर लूँ, मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा कवर कहाँ लेना है। पेड़ के पीछे या बच्चों के पास जाऊँ जहाँ से वो देख रहे हैं? यहाँ पे। ओके कवर ले लिया मैंने, शायद कवर ले लिया मैंने। अभी क्या होने वाला है गाइज यहाँ पे? ये गेम तो काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस हो गई। और ये रेड फेस आ रहा है, ये देखो, ये गंदे से शकल का बंदा यहाँ पे आया और ये अंदर गया उस रूम में जहाँ पे मेरी मम्मी रो रही। दरवाजा बंद कर दिया इसने और पता नहीं यहाँ पे क्या। ओ शिट, क्या इसने मेरी मम्मी को मार दिया या फिर उस स्पेल की मदद से वो मिस्टर रेड फेस मर गया? एक सेकंड में जाकर के देखना पड़ेगा। अरे ये तो यहाँ से गायब ही हो गया, मैं इसमें जा भी नहीं सकती। अब वो एक और पोर्टल खुला है उधर, मुझे उधर जाना चाहिए, शायद मुझे इधर जाना चाहिए। ओके आ गई। क्या हुआ मेरे साथ? वो डॉल कहाँ है? अरे इस डॉल की हालत तो खराब हो गई। क्या हो गया तुम्हारे साथ? ये तुम्हें हो क्या रहा है भाई? मेरा मास्टर जो है ना वो अब हार चुका है और जो भी उसने मैज-, मैजिक मेरे ऊपर करी थी ना वो सारे के सारे अब फेड आउट हो रहे हैं, लाइक अब वो खत्म हो रहे हैं। Are you disappearing? तुम क्या यहाँ पे मतलब कंप्लीटली खत्म हो जाओगे? Don't worry, this is what I wanted. क्यों तुम ऐसा क्यों चाहते थे भाई? तुम बाहर जाओ और जो अपने पेरेंट्स है ना उनको देखो। ओके मैं आ गई बाहर। मेरे पेरेंट्स घर में, घर में तो नहीं है। ये यहाँ पे कोई खड़ा है, कुछ तो है। ये कौन है? अच्छा ये तो मेरे मम्मी पापा हैं। ओके ये मम्मी पापा, डैड, मॉम, आप दोनों आ गए वापस? हाँ। ओ भाई ये पापा ने तो मम्मी को मार दिया। तुम्हारा ये पूछ रहे हैं कि तुम्हारा कोई अफेयर चल रहा है? भाई मम्मी का अफेयर? मैं तुम्हें कितनी बार बोला है कि मैं अपने काम में बिजी रहती हूँ। झूठी।
तुमने मुझे और इस फैमिली को सबको इग्नोर किया एक दूसरे आदमी के चक्कर में। तुम्हें जरा से भी शर्म है अपने बेटे से तुम हर बार झूठ बोलती हो। भाई ये मम्मी को क्या हो रहा है? और तुम क्या, तुम्हें क्या लगता है कि तुम मुझसे बेटर हो? तुम हमेशा घर में रहते हो, चार बस घर में पड़े रहते हो, तुम्हें नहीं लगता कि तुम किस टाइप के फादर हो एक? भाई इनके बीच में तो काफी भयानक वाला झगड़ा चल रहा है। इससे कोई मतलब नहीं है कि मैं क्या करती हूँ, ठीक है, ये मेरा बिजनेस है, ठीक है, मतलब मेरा अपना है, ठीक है, पर स्टिल स्टिल मैं इस घर के लिए पैसे लेकर के आती हूँ और अपने बच्चे को सब सपोर्ट करती हूँ, लेकिन तुम तुम तो दिन भर घर में पड़े रहते हो। और तुम अगर तुम्हें अभी भी लगता है, ठीक है, भाई ये तो चटा बहुत गंदा वाला मार रहे हैं, अब तुम एक भी वर्ड नहीं बोलोगी, fine, you and I will get a divorce. भाई इनका डाइवोर्स हो रहा है, अरे क्या है, हम दोनों में से कोई एक ना इस घर को छोड़ करके जाएगा। और ये मम्मी बोल रही है कि अगर तुम कल फिर से मुझे यहाँ पे दिखे तो मैं अपने बच्चे को लेकर के यहाँ से चली जाऊंगी। पापा बोल रहे हैं कि तुम यहीं पे रुको। भाई ये क्या हो रहा है भाई, मुझे तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। मैं एक बार डॉल से, ये मेरे पापा है और पापा, ओह ये ड्रिंक मेरे पापा पी रहे थे उस वक्त जो बीच में पिया पिया था, वही सीन चल रही है या फिर ये पी रहे हैं? I don't know यार ये क्या चल रहा है। नहीं यार शायद ये अभी पी रहे हैं। ओके पता नहीं। अरे! पापा ही मिस्टर रेड फेस है। What the red face, I won't let this happen. Okay मैं ये नहीं होने दूंगा, पर क्या? ओके ये रेड फेस जा रहा है। यार मेरे पापा ही रेड फेस है या फिर क्या है, लाइक तो बड़ा कंफ्यूजन में है। ओके ये तो चलेगा यहाँ से, मुझे क्या करना चाहिए? ये भी नहीं खुलेगा, मैं अपने डॉल के पास जा, अरे ये क्या हो रहा है? अरे ये तो मेरे पापा है और इन्होंने मुझे उठाया है और ये शायद मुझे मारने वा, मारने वाले। ओह शिट यार, इस बाप ने अपने ही बेटे को मार दिया। तो यहाँ पर रेड जो बुरा आदमी था वो इसके पापा थे शायद, तभी ये रेड फेस। पापा नहीं नहीं नहीं, ये सच नहीं हो सकता। Doll I am very sorry Ron. ये, ये बोल रहा है कि अब शायद तुम अपना जो क्लोजेट है ना उसको खोल पाओ। ओके पहले मैं नहीं खोल पा रही थी, हाँ कुछ तो हुआ था इसके साथ, और अभी मैं इसको खोल पा रही हूँ। हाँ मैं खोल पा रही हूँ। ओके ये तो मैं हूँ, मतलब मेरे पापा ने मुझे मार करके मेरे ही क्लोजेट में बंद कर दिया था। मतलब मुझे ये सब के बारे में आखिर पता क्यों नहीं है? ये डॉग बोल रही कि तुम्हें पहले से हर कुछ ही पता है एक तरीके से देखा जाए तो, क्योंकि I am knowing part of you. Okay ओ भाई क्या ट्विस्टिंग <laughs> मतलब यार ये गेम है यार, अब समझ में आया कि लोग इसे क्यों देख रहे हैं। मतलब एक बच्चा है, ठीक है, एक बच्चा है जिसको पता है कि उसके पापा बहुत अच्छे हैं, और एक जो और है उसी का आइडेंटिटी, उसको पता है कि उसके पापा बुरे हैं, पर ये जो बच्चा है इसको पता नहीं है। लाइक I don't know यार, मैं आपको समझा पा रही हूँ ना, पर रुको एक सेकेंड। ओके, ये डॉल बोल रही है कि तुम हर बार इस चीज को मना करते आए और खुद ही एक स्टोरी बना रहे हो कि मेरे पापा अच्छे हैं, ताकि तुम अच्छा फील कर सको खुद के लिए भी और अपने पापा के लिए भी। पर तुम्हें and me I have to find a way to lead you back to the reality. और जो कि मैं हूँ, तुम्हारी ही जो आइडेंटिटी हूँ, ठीक है, उसे पता है कि तुम्हारे पापा एक्चुअल में कैसे हैं, तो मुझे एक ना तरीका ढूंढना था जिससे मैं तुम्हें ये बता सकूं, एक रियलिटी तुम्हें बता सकूं कि तुम्हारे पापा एक्चुअल में कैसे हैं। तो इसलिए मैं एक डॉल बन के आई, ठीक है। और मैंने बहुत बार कोशिश करी कि ये जो आ, इस, मतलब ट्रुथ है तुम्हें ईजिली लाइक इसको एक्सेप्ट करवा दूं, ठीक है, लेकिन हर बार मैं यहाँ पे फेल होते गई। और पता है क्या हुआ? Tick tock boom, all the memories disappear. You once again wake up in the starting point which is the night your dad murdered you. Okay, इसके पापा ने इसको मारा था गाइज। मैं like how long have I been dead? 14 days. Okay, 14 दिन के लिए मैं, ये कौन सा मौत हुआ भाई? 14 दिन के लिए बस मैं मरी थी। It can't have been that long. हाँ, really what really happened to my parents? ये डॉल बता रही है कि तुम्हारे जो पापा है ना वो एक कोई सस्ता सा मोटेल रूम है वहां पे छुपे हुए हैं। ओके, ओ कोई आया, कोई तो आया। ये कौन आया? ओ ये रहे इसके पापा जो कि मर्डर करके यहाँ पे छुपे हुए हैं। ओ भाई, ये अपने पापा के पास गया और फिर से बोल रहा है कि पापा मेरे साथ घर पे चलो। ओ ओ ओ, ओ क्या हुआ? मेरी मम्मी का क्या, वो कहाँ पे है? वो तो मुझे अभी तक नहीं दिखी। That's right, because she is only home late at night. Okay shit, अच्छा समझ गई। Hmm, but if it's day time mom, बेटा, अच्छा अब ये मेरी मम्मी का पीओवी है, ठीक है, वो अपने बेटे को ढूंढ रही है। ये आकर के हर जगह क्लोजेट में भी ढूंढ रही है, यहाँ भी नहीं मिला, वो आकर के उसके रूम में भी उसे ढूंढा, वहाँ नहीं मिला, और उन्होंने उसका क्लोजेट खोला और वहाँ पे उनका बेटा यहाँ पे मरा हुआ मिला है।
पर इसके डैड इतने बुरे क्यों थे जो अपने बेटे को ही मार दिया? उनका बेटा तो यार उनसे कितना प्यार करता था और ये एक्सेप्ट भी करने को रेडी नहीं था कि उसके पापा एक बुरे इंसान हैं। ओके, ये शायद पुलिस वाले हैं I guess. ये कॉप बोल रहा है तुम्हारे पास कोई क्लू है कि तुम्हारा जो पति है वो कहाँ छुपा हुआ है? ये शायद मना कर रही है कि इसे कुछ भी नहीं पता। ये बोल रहा है कि आपने ना नीचे कुछ ड्रॉप किया है। ओके, ये क्या है? I don't know. It's a mortal card. Okay, but I am not sure it's mine. ये तो वही है क्या स्पेल वाला कार्ड? ओके भाई, गेम तो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार था। बाकी आपको कैसा लगा ना ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। हाँ, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो और ऐसे ही यार अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए ना इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। बाकी चलो यार मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।